दोस्तों, आपको पता है कि हमारे चैनल पर multimeter की अनबॉक्सिंग से रिलेटेड बहुत वीडियोस आती रहती है। यहाँ पर अलग अलग मल्टीमीटर्स को परचेज करके आपको मैं दिखाता रहता हूँ। तो आज यहाँ पर बात करते हैं एक टच वाले multimeter की। काफ़ी यूनिक है, शायद आप लोगों ने पहले देखा भी हो, जिन्होंने नहीं देखा तो इस वीडियो को देख लेना। और ये कैसे काम करता है, इसमें टच फंक्शन कैसे काम करता है, टोटली मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर इसका फुल रिव्यू इसमें होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखना। हो सकता है आप लोगों के यूज़ के लिए सबसे बेस्ट multimeter यही हो। अब यहाँ पर मैंने टच वाला इसलिए बोला क्योंकि ये टच में ही काम करता है। बेसिकली यहाँ पर इसका जो मॉडल नंबर और कंपनी है वो आप देख सकते हैं। sunshine कंपनी का है, इसका मॉडल नंबर है D T twenty N. Touch multimeter यहाँ पर लिखा हुआ है। इससे पहले एक मैंने ब्लूटूथ multimeter का रिव्यू करा था, उसमें ब्लूटूथ से कनेक्ट करके मोबाइल पे को भी आप multimeter की तरह यूज कर सकते हैं। उसको नहीं देखा है तो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये तो इसका वारंटी कार्ड है और ये इसका यूज़र मैनुअल है। अगर आपको यूज़ करना नहीं आता तो यूज़र मैनुअल देख के आप काम कर सकते हैं। एक चीज़ आपको बता दूँ, ये ऑटोमेटिक फंक्शन वाला है। ऑटोमेटिक हर चीज़ ये डिटेक्ट करके आपको रीडिंग शो करवा देता है। और इसमें थोड़े से इसके बारे में थोड़ा सा इसकी क्वालिटी और इसके साथ क्या क्या मिल रहा है वो आपको मैं बता देता हूँ। इसमें जो प्रोब्स मिल रही हैं सबसे अच्छी क्वालिटी की हैं। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, multimeter के साथ ही अटैच है, इसे हम निकाल नहीं सकते हैं। और ये multimeter की अगर साइज़ की बात करूँ, एक नॉर्मल टच वाले मोबाइल के ही बराबर ये multimeter है। इसकी मोटाई मोबाइल से थोड़ा सा ज़्यादा है, ज़्यादा नहीं बस इतनी सी। वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर अदर चीज़ें भी होंगी, क्योंकि मोबाइल तो है नहीं, multimeter है तो इसके अंदर चीज़ें होंगी। यहाँ पर ऑटोमेटिक ये देखिए ऑन हो गया, मैं इसको ऑफ करता हूँ। उससे पहले आपको मैं दिखा इसमें बैटरी कौन सी यूज़ होती है सब कुछ दिखाऊंगा। सबसे पहले इसके बैक पैनल को मैं खोल लेता हूँ। स्क्रू लगा हुआ है और यहाँ पर वार्निंग भी दी गई है, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। चलिए इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो कंपनी की तरह बैटरी डली हुई है और इसका सीरियल नंबर दिया गया है। एक चीज़ आपको बता दूँ, ये वारंटी पीरियड में है। आप लोग सोच रहे हो वारंटी नहीं होगी ये, बट ये वारंटी पीरियड में आता है। इसमें दो डबल ए बैटरीज लगती हैं जो कि आप दस रुपये में परचेस कर सकते हैं। ये देखिए, ठीक है, दो बैटरी। और यहाँ पर बैटरी लगाते ही यहाँ पर बीप मारना स्टार्ट कर दिया, इसका मतलब ये ऑन हो चुका है। अब ये फंक्शन कैसे इसके काम करते हैं ये मैं टोटली आपको थोड़ा सा बता देता हूँ और दूसरे चैनल पर इसको पूरे चलाने का तरीका आपको बता दूंगा। यहाँ पर सिर्फ मैं इसके फंक्शन का रिव्यू कर लूँगा और एक एक फंक्शन आपको डिटेल से उस चैनल पर वीडियो दे दूंगा, वो आप देख सकते हैं। अब जो प्रोब की क्वालिटी है आप देख सकते हैं, जो नॉर्मली हमें multimeter पर प्रोब मिलती है वो थोड़ा सा अलग होती है और यहाँ पर ये थोड़ा सा नुकीली है। आपको बता दूँ ये किस लिए बनाई गई है। असल में ये इसका मेन जो पर्पस है या फिर फोकस है किस पे है, देखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं sunshine कंपनी का है, बॉर्न फॉर मोबाइल रिपेयर यहाँ पर लिखा हुआ है। असल में मोबाइल रिपेयर वालों के लिए सबसे बेस्ट टूल होगा या फिर सबसे बेस्ट multimeter होने वाला है। ऐसा नहीं कि मोबाइल रिपेयर वालों के लिए, सभी के लिए बेस्ट यहाँ पर ये multimeter है, बट मोबाइल रिपेयर वालों के लिए यहाँ इन्होंने और भी अच्छा यहाँ पर फंक्शन दिया गया है। ऑटोमेटिक में सभी चीज़ें डिटेक्ट हो जाती हैं। अब चलिए दिखाते से काम कैसे करता है।
यहाँ पर इसमें फीता दिया गया है, आप चाहे तो फीते को यहाँ पर लगा के इसको लटकाने वाला भी बना सकते हैं। अब चलिए इसमें ऑन करता हूँ। इसको ऑन करने के लिए लगभग दो तीन सेकेंड के लिए आपने पावर बटन को प्रेस प्रेस नहीं करना, बस टच करना है। फाइनली ऑन हो चुका है। इसके डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत अच्छी है, एलसीडी डिस्प्ले है और इसके बैक साइड को एक एलईडी लाइट दी गई है, तो इसमें आप एलईडी लाइट को जला के आप टॉर्च वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको बता दूँ, इसको अंधेरे में बिल्कुल आप काम कर सकते हैं इसमें। अब यहाँ पर इस पर फंक्शन आपको समझा देता हूँ और नेक्स्ट वीडियो दूसरे चैनल पर आएगी, उस पर आपको डिटेल्स वहाँ पर बता दूंगा, इसको कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, सब बता दूंगा। तो यहाँ पर आ, आ, ये पावर का बटन, ये पावर का भी बटन, अगर इस इस वाले बटन को तीन सेकंड के लिए आप अगर प्रेस करते हैं तो ये ऑफ हो जाएगा। तीन सेकंड के लिए आप प्रेस करते हो ऑन हो जाएगा। बाकी इसी बटन में एक एक बार सेलेक्ट करके आप इसके फंक्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। फंक्शन क्या क्या इसमें देख सकते हैं। इस वाले बटन में आपको फंक्शन मिल जाता है हर्ट्ज का, कैपेसिटर का और यहाँ पर रेजिस्टेंस का, ये डायोड का भी है एंड यहाँ पर बजर का है और वोल्टेज का है, एसी डीसी वोल्टेज का। तो यहाँ से आप सेपरेट किसी भी फंक्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी डीसी वोल्टेज पे सेट हो गया, ये अभी एसी वोल्टेज पे सेट हो गया, ट्रू आरएमएस है। तो यहाँ पर आपको रूट मीन स्क्वायर यानी कि आपको जो भी एसी की वोल्टेज है बिल्कुल ट्रू यहाँ पर बताएगा, हर्ट्ज भी बताएगा और वोल्टेज भी बताएगा। उसके बाद यहाँ पर आता है हमारी, ये है बजर का मोड, इसी से आपको बजर का मोड सेलेक्ट सेपरेट कर सकते हैं। और इसमें नैनो फैराडे कैपेसिटर को भी यहीं पर चेक कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्या है, हर्ट्ज का। तो यहाँ पर हर्ट्ज भी आप चेक कर सकते हैं ईसी का। और इसके यहाँ पर आपको डिग्री सेल्सियस दिखा रहे हैं ना, इसका ये टेम्परेचर को ऑटो अंदर ही से डिटेक्ट करके आपको शो करता है। असल में इसके अंदर ही एक थर्मोस्टेट लगा हुआ है, हमें प्रोब्स वगैरह कहीं पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से वो आपको सेंस करके बता देगा, यहाँ पर टेम्परेचर बता देगा, फ़ारेनहाइट या फिर सेल्सियस में बता देगा। और बाकी इसमें क्या क्या है, इस वाले बटन में हर्ट्ज तक तो देख लिया हमने। और बाकी वही ऑटो फंक्शन है। ऑटो में तो आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर अगर प्रोब्स को एसी में लगाते हैं, डीसी में लगाते हैं या फिर किसी भी चीज़ में लगाते हो, ऑटोमेटिक वो उसका पूरा रीडिंग दे देगा। घबराने की जरूरत नहीं है। काफ़ी लोग घबराते हैं कि यार ऑटो अगर हम ऑटो मोड में रख के एसी में रख लेंगे तो कहीं फूक तो नहीं जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको प्रैक्टिकली मैं बताऊँगा दूसरी वीडियो में, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। एंड यहाँ पर क्या है, हाँ होल्ड है। अगर आप किसी चीज़ का डाटा ले रहे हैं उसको होल्ड करना चाहते हैं तो उस बटन को प्रेस नहीं करना है, बार बार बोलो प्रेस करना है, बट प्रेस नहीं करना है, टच करना है। टच करके आप डाटा को होल्ड कर सकते हैं। और ये जो तीसरा वाला यहाँ पर टच बटन दिया गया है, इसको एक बार अगर हम देर तक प्रेस करते हैं तो टॉर्च जल जाती है। ठीक है, टॉर्च को ऑफ करता हूँ। अगर हम एक कुछ देर के लिए प्रेस करते हैं तो यहाँ पर स्पेशली कैपेसिटर का मोड सेलेक्ट हो जाता है, जिसमें आप कैपेसिटर को भी सिलेक्ट, वैसे कैपेसिटर का मोड यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए डेडिकेट यहाँ पर की दी गई है, इससे भी आप कैपेसिटर को चेक कर सकते हैं डायरेक्ट कैपेसिटर मोड में जाने के लिए। तो यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर जो बटन दिए गए हैं ये N C B non contact voltage check करने के लिए है, यानी कि एसी लाइन कहीं पे लीक तो लीक लीक का मतलब है कहीं से कटी भी तो नहीं है। अगर कटी होगी तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पर वायर कहीं से कटा होगा तो वहाँ पर एसी आपको नहीं शो कराएगा, बाकी वो बीप बीप मारने लगेगा। देखिए इस तरीके से शायद एक हाँ एक बारी तो कहीं भी एसी लाइन के पास लेके जाएंगे तो यहाँ पर ये बीप बीप मारने लगेगा, जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे नहीं करेगा, एसी लाइन के पास में करने लगा। एक्सटेंशन बोर्ड है, देखिए तो इस तरीके से फंक्शन काम करते हैं। बाकी तो इसमें इसके अलावा कोई और फंक्शन नहीं है, ऑटोमेटिक ये काम करेगा। इसका डिटेल वीडियो अपने दूसरे चैनल पर दे दूंगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप इसको चलाने का पूरा वीडियो देखना चाहते हो दूसरे चैनल पर चले जाइए। एंड आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इसे परचेस करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इसको आप इजीली परचेस कर सकते हैं। तो जाइए और अभी ख़रीद लीजिएगा। बाकी फुल इसका टेस्ट मैं दूसरे चैनल पर डाल दूँगा, देख लीजिएगा। लाइक करके शेयर करना ना भूलिए।